नमस्कार दोस्तों दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान अतिसार या दस्त होना प्रेगनेंसी में होने वाली असुविधाओं में से एक है जो अनुभव किया जा सकता है। अतिसार का शाब्दिक अर्थ बहने से है और इसे 24 घंटों में तीन या अधिक बार सामान्य से पतले या तरल रूप में मल त्याग के रूप में परिभाषित किया गया है। यदि आप एक दिन में तीन बार इस प्रकार का मल त्याग कर चुकी है तो ऐसे में मुख्य चिंता का विषय हाइड्रेटेड रहना है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान दस्त का सामना करते समय पानी की काफ़ी कमी हो जाती है। डिहाइड्रेशन गंभीर और कभी-कभी तो घातक भी हो सकता है और इसीलिए ऐसा होने पर आपको स्वयं को पुनः हाइड्रेट करना होगा। दस्त को गर्भावस्था के समय हल्के में नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों बात की जाए कि प्रेगनेंसी में दस्त क्यों होते हैं, इसके पीछे क्या कारण है, तो यदि आप एक दिन में तीन या अधिक बार पतले मलत्याग के लिए जाती हैं तो आपको दस्त हो सकते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान दस्त की शिकायत होना सामान्य है। हालांकि हर अतिसार होने का मतलब यही नहीं होता कि ये केवल प्रेगनेंसी की वजह से है। प्रेगनेंसी के अलावा भी कुछ और कारण हैं जिनसे कि दस्त हो सकते हैं, जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, पेट दर्द, आंत के परजीवी, फूड पॉइजनिंग और दवाएं। कुछ अन्य स्थितियां भी हैं जिनमें दस्त होना आम होता है, जैसे कि irritable bowel syndrome, Crohn's disease, coeliac रोग और अल्सरेटिव कोलाइटिस वगैरह प्रमुख हैं। उसके बाद दोस्तों बात की जाए दस्त के लिए प्रेगनेंसी से संबंधित कारणों की, तो सबसे पहला कारण है आहार परिवर्तन। कई महिलाएं प्रेगनेंसी के दौरान अपने खान पान की आदतों में बदलाव लाती हैं और खान पान की आदतों में अचानक आए इस बदलाव की वजह से दस्त की समस्या हो जाती है। दूसरा कारण है नए खाद्य पदार्थों के प्रति संवेदनशीलता। गर्भवती होने के बाद काफ़ी सारे खाद्य पदार्थ जिनसे पहले कभी कोई परेशानी नहीं हुई वो गैस और दस्त वगैरह का कारण बन सकते हैं। तीसरा कारण है प्रीनेटल विटामिन। प्रीनेटल विटामिन आपके साथ ही आपके बढ़ते बच्चे के स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी और अच्छे होते हैं। हालांकि ये विटामिन आपके पेट को परेशान कर सकते हैं और दस्त का कारण बन सकते हैं। और चौथा कारण है हार्मोन में परिवर्तन। हार्मोन आपके पाचन तंत्र को धीमा कर सकते हैं, जिससे कि प्रेगनेंसी में कब्ज़ की दिक्कत हो सकती है। हार्मोन जो ये पाचन तंत्र को तेज़ भी कर सकते हैं, जो कि दस्त का कारण बन जाते हैं। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि क्या प्रेगनेंसी में लूज मोशन होना नॉर्मल है। तो दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान दस्त होना आम नहीं है। गर्भवती महिलाओं को पतले मल के बजाय कब्ज होने की अधिक संभावना होती है, लेकिन कुछ महिलाओं को प्रसव के चरण में आने से ठीक पहले दस्त हो सकते हैं। यदि अभी आपकी प्रेगनेंसी का सैंतीसवां सप्ताह नहीं हुआ है तो दस्त जो है वो अपरिपक्व प्रसव यानी कि समय से पहले प्रसव का संकेत हो सकता है। दोस्तों यदि आप अपने तीसरे तिमाही के दौरान दस्त का अनुभव कर रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका बच्चा अभी पैदा होगा। ये सिर्फ एक तरीका है ये बताने का कि अब आपका शरीर प्रसव के लिए तैयार हो रहा है, जो अब कभी भी शुरू हो सकता है। और अब हम दोस्तों जानेंगे प्रेगनेंसी में होने वाले इस दस्त के इलाज के बारे में। तो दोस्तों दस्त के अधिकांश मामले कुछ ही दिनों में अपने आप सही हो जाते हैं। दस्त में खास तौर पर हाइड्रेटेड रहना ज़रूरी होता है और इसीलिए आप बहुत सारा पानी, जूस और शोरबा पिएं। पानी आपके शरीर में तरल पदार्थों की कमी को फिर से भरने में मदद करेगा और जूस आपके शरीर में आई पोटेशियम के स्तर में कमी को और शोरबा आपके सोडियम की भरपाई करने में मदद करेगा।
साथ ही साथ दोस्तों, यदि दस्त अपने आप ठीक नहीं हो रहे हैं तो आपको डॉक्टर से परामर्श लेने की आवश्यकता हो सकती है। यदि प्रेगनेंसी के दौरान बैक्टीरिया या परजीवी के कारण दस्त होते हैं तो आपको एंटीबायोटिक दवाओं की आवश्यकता होगी और यदि वायरस के कारण होते हैं तो एंटीबायोटिक दवाइयाँ मदद नहीं करेंगी और इसीलिए सही कारण जानने के लिए डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपके पेट में वायरस या फूड पॉइजनिंग हो गई है तो हाइड्रेटेड रहने के लिए बहुत सारा पानी पिएं, डेयरी खाद्य पदार्थों का सेवन न करें और केले, चावल, सूप या टोस्ट जैसे आसानी से पचने वाले खाद्य पदार्थों को खाएं। जब तक आपको दस्त में आराम महसूस न हो तब तक वसायुक्त खाद्य पदार्थ न खाएं और इन सब बातों का पालन करने पर आपको 24 घंटों या उससे भी कम समय में बेहतर महसूस होगा। डॉक्टर को अपने लक्षणों के बारे में बताएं और पूछें कि ऐसे में कौन सी दवा लेना सुरक्षित होगा और उसके अनुसार ही दवा लें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.